Hello दोस्तों, नमस्कार। मैं मोनिका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel yogawale पर। दोस्तों, आज की Video में मैं आपको बताने वाली हूँ गुर्दे की पथरी के बारे में, यानी गुर्दे की पथरी क्यों होती है और इसके क्या कारण होते हैं वो मैं आपको बताऊंगी, और साथ में हम कौन कौन से यौगिक ट्रीटमेंट यानी योगाभ्यास कर सकते हैं जिससे हमारी पथरी की समस्या धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पथरी आखिर बनती कैसे है। दोस्तों, गुर्दे यानी जो किडनी की पथरी होती है उसकी समस्या होती क्यों है मैं आपको बताती हूँ। जो यूरिन होता है यानी जो हमारे पेशाब होता है उसमें जो महीन कण होते हैं यानी पेशाब में जो महीन कण होते हैं वही पथरी का रूप ले लेते हैं, यानी धीरे धीरे वो जो कण होते हैं वो पेशाब की नली में जमने लग जाते हैं और कहीं ना कहीं वो फिर बाद में एक पथरी का रूप ले लेते हैं, जिसकी वजह से हमें शिकायत रहती है। अब मैं आपको तीन ऐसे प्रकार बताऊंगी, यानी पथरी के भी तीन प्रकार होते हैं और अलग अलग तरीके से लोगों को पथरी होती है। पहली पथरी होती है हमारी ऑक्सलेट पथरी। ऑक्सलेट पथरी आखिर होती किस लिए मैं आपको बताती हूँ। जब हम कोई बीज वाली चीज़ों का सेवन करते हैं, फॉर एग्जांपल हम जैसे शिमला मिर्च खा रहे हैं उसमें जो बीज हो गए, हरी मिर्च खा रहे हैं उसमें जो बीज हो गए, इसके अलावा बैंगन हो गया, इन सभी चीज़ों में क्रिस्टल पाए जाते हैं, टमाटर हो गया, तो ये क्रिस्टल होते हैं, ये कहीं ना कहीं पथरी का रूप ले लेते हैं और हमारे किडनी वाले रास्ते में फंसने लग जाते हैं। चलिए अब मैं आपको दूसरा प्रकार बता देती हूँ। दूसरा प्रकार है हमारा कैल्शियम या फॉस्फेट पथरी। दोस्तों, जो इस तरीके की पथरी होती है ये आकार में बहुत ज़्यादा बड़ी होती है और ये कहीं ना कहीं हमारी कैल्शियम की कमी से हमारा जो चयापचय होता है यानी जो मेटाबॉलिज्म होता है उसकी गड़बड़ी के कारण हमें ये पथरी की शिकायत हो जाती है। और यहीं से हम तीसरी पथरी का प्रकार जान लेंगे जिसे हम बोलते हैं यूरेट पथरी या यूरिक अम्ल पथरी। इसका सबसे बड़ा रीजन होता है जब हम मांस, मछली, अंडा यानी प्रोटीन वाली चीजों का ज्यादा मात्रा में सेवन करते हैं, उसकी वजह से भी हमें पथरी की शिकायत हो जाती है। तो हमें इन सब चीज़ों को बैलेंस करके रखना चाहिए और ज़्यादा इन सारी चीज़ों का सेवन अपनी लाइफ में नहीं करना चाहिए। अगर आप इसका सेवन धीरे धीरे कम करना लग जाएंगे तो आपको इजीली पथरी की समस्या कम भी होगी और अगर जब आप योगाभ्यास करेंगे उससे आपकी पथरी की समस्या प्रॉपरली खत्म हो जाएगी। चलिए अब मैं आपको इसके कुछ लक्षण बता देती हूँ कि इसमें क्या क्या आपको होता है। हमारा जो कमर वाला पार्ट होता है, कमर वाले पार्ट से लेकर हमारे पेट का जो निचला हिस्सा होता है वहां पर प्रेशर आता है, यानी पहले हमारे कमर में दर्द होगा, धीरे धीरे वो दर्द पेट की ओर आएगा और पेट के निचले हिस्से में दर्द शुरू हो जाएगा, तो समझ लेना कि आपको पथरी की शिकायत है। और दोस्तों, जो इसका दर्द होता है वो कुछ घंटों से लेकर कुछ दिन तक भी हो सकता है, यानी अगर आप सही टाइम पर ट्रीटमेंट नहीं कराएंगे तो इसका दर्द कुछ दिनों तक भी रह सकता है। और इसके अलावा आपको बार बार पसीना फील होगा, उल्टी यानी वॉमिटिंग जैसा आपको बार बार महसूस होगा, वॉमिट आती नहीं है बट आपको फील होता है, और बार बार आपको ऐसा लगता है कि आपको यूरिन आएगा, यानी यूरिन का प्रेशर आपको बहुत तेज महसूस होता है लेकिन यूरिन पास यानी पेशाब आपको आती नहीं है। चलिए आ जाएंगे यहीं से सबसे पहले Yogasan के लिए, जिसे हम बोलते हैं उष्ट्रासन। उसके लिए आपको करना क्या है, इसी तरीके से वज्रासन की पोजीशन में सबसे पहले पैरों को मोड़ते हुए बैठ जाना है।
और मैं आपको संपूर्ण उष्ट्रासन नहीं बता रही हूँ, ये एक तरीके का अर्ध उष्ट्रासन है, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो देखने वाले जिनको प्रॉपरली, मतलब जो प्रॉपरली ढंग से नहीं कर पाते हैं उसका अभ्यास, इसलिए मैं आपको सिंपल तरीके से इसका अभ्यास करना बताऊंगी। तो करना क्या है, आपको अपने घुटनों के बल इस तरीके से आ जाना है, यानी आपकी बॉडी का जो प्रेशर है वो हमारे घुटनों पर आ जाएगा। अब यहीं से क्या करना है, अपने दोनों थंब से यानी अंगूठों को हम रख लेंगे अपने लंबर पॉइंट पे, ये हमारी पीठ पे रख लेंगे इस तरीके से, कमर पे इस तरीके से आपको सेट कर लेना है दोनों हाथ को। अब यहीं से श्वास को भरते हुए पीछे की ओर जाना है, ठीक है। श्वास को भरेंगे, इनहेल बैक, श्वास को भरते हुए पीछे की ओर जाएंगे। यहीं पर आपको 20 सेकंड तक बने रहना है। पूरा पेट पे अच्छा हमारा खिंचाव आता है, कमर दर्द में भी बहुत अच्छा अभ्यास है। फिर धीरे से रिलीज कर लेंगे। तो दोस्तों आपको उष्ट्रासन का अभ्यास करना है 20 सेकंड तक और इसे आप 3 बार रिपीट करते हुए आएंगे। चलिए अब यहीं से आएंगे हम दूसरे योगासन की तरफ। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने राइट लेग को बैंड करके रखेंगे और लेफ्ट लेग को पूरा इस तरीके से प्रॉपरली खोल लेंगे इस तरीके से। अब यहीं से करना क्या है आपको, जो लेग आपका बैंड है वही हाथ हमारा अप साइड जाएगा और साइड से स्ट्रेच करते हुए आपको इस तरीके से आना है और कोशिश करेंगे अपने टो को पकड़ने की, अगर नहीं हो पा रहा है तो यहीं पर होल्ड करेंगे, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। यहीं पर आपको बने रहना है 20 सेकंड तक। फिर धीरे से आप आ जाएंगे। अब यहीं से हम अपने लेग का साइड चेंज कर लेंगे, यानी दूसरी साइड से भी आपको सेम प्रोसेस करना है इस तरीके से। ध्यान रखेंगे वही हाथ ऊपर जाएगा जो आपका पैर मुड़ा हुआ है। दूसरी साइड से भी सेम प्रोसेस करते हुए आना है। स्ट्रेच अच्छा जाएगा हमारे पेट पे, बहुत हमारे Pet ki जो किडनी होती है वहाँ पर साइड में स्ट्रेच बहुत अच्छा जाता है, जो कि हमें बहुत हेल्प करता है। फिर धीरे से श्वास को भरते हुए इसे रिलीज कर देंगे। चलिए अब यहीं से तीसरे आसन की तरफ आएंगे। जितने भी आसन हैं ये कहीं ना कहीं हमारे साइड बैंड वाले आसन हैं और हमारे ये जो साइड वाले फैट और साइड में जो हमारी पथरियां होती हैं उन पर बहुत अच्छा प्रेशर डालता है। तो अब यहीं से अपनी एल्बो को डाउन रख लेंगे इस तरीके से, दूसरा हाथ अप साइड जाएगा, स्ट्रेच अप। अब यहीं पर आपको होल्ड करके रखना है, कम से कम यहीं पर आपको 20 सेकंड तक होल्ड करना है और हर एक योगासन को 3 बार रिपीट करते हुए आना है। चलिए अब यहीं से साइड चेंज हो जाएगा, दूसरी एल्बो को डाउन रखते हुए स्ट्रेच आप। अब यहीं पर आपको 20 सेकंड तक दोबारा बने रहना है, फिर धीरे से आप आ जाएंगे। चलिए अब यहीं से आएंगे हम चौथे आसन की तरफ। इसमें आपको करना क्या है, सिंपली अपने दोनों हाथों को इंटरलॉक करते हुए ऊपर की ओर लेके जाना है। अब यहीं से अपने राइट साइड स्ट्रेच करके रखेंगे इस तरीके से और यहीं पर आपको होल्ड करके रखना है 20 सेकंड तक। फिर धीरे से आप आते हुए साइड चेंज कर लेंगे, स्ट्रेच, और यहीं पर आपको 20 सेकंड तक दोबारा होल्ड करना है। फिर धीरे से आप आते हुए रिलीज कर लेंगे। चलिए अब यहीं से अंतिम आसन की ओर आएंगे। अपने हाथों को इंटरलॉक कर लेंगे पीछे से, ठीक है। इंटरलॉक करते हुए आपको करना क्या है, हाथ को थोड़ा सा ऊपर की ओर उठा लेंगे। अब यहीं से अपने राइट साइड में जाना है, यानी अपने माथे को अपने राइट घुटने पर टच करना है इस तरीके से। ये 1 फिर आप आते हुए साइड चेंज करेंगे, 2। इसी तरीके से आपको कम से कम 20 बार करना है साइड चेंज करते हुए इस तरीके से। फिर यहीं से आपको होल्ड करते हुए आना है, यानी आप राइट साइड जाएंगे, 20 सेकंड होल्ड करेंगे यहाँ पर इस तरीके से। फिर आप साइड चेंज, होल्ड, फिर धीरे से आप आते हुए हम इसे रिलीज कर देंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे 5 योगासन जो कि हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं अगर हमें समस्या है पथरी की। और आपको मैं इसी के साथ साथ कुछ सुझाव दे देती हूँ जिसको आप फॉलो करेंगे तो आपकी जो पथरी की समस्या है धीरे धीरे कम हो जाएगी। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि पानी आपको खूब पीना है। जितना आप पानी का सेवन करेंगे उतना ही धीरे धीरे जो पथरी के क्रिस्टल्स हैं वो नीचे की ओर आएंगे और हमारे यूरिन के रास्ते से बाहर निकल जाते हैं, इसलिए हमें पानी का अभ्यास ज़्यादा करना चाहिए। और दोस्तों दूसरा, कुल्थी की जो दाल होती है उसको हम भिगो कर रखेंगे और उसका जो पानी होता है उसका पानी आपको सुबह पीना है। तो जितना आप उसका पानी पियेंगे डेली तो उससे भी आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और तीसरा आपको क्या है, खूब टहलना भी है, यानी वॉक करनी है। जितना हो सके कम से कम 30 मिनट की आपको वॉक करनी है। वॉक करने से भी हमारे पेट पर बहुत अच्छा प्रेशर बनता है और कहीं ना कहीं हमें पथरी में बहुत ही हेल्प करता है। और इसी के साथ साथ हफ्ते में 3 दिन हम योगासन या कोई आप Exercise कर रहे हैं उसको अच्छे से, यानी हैवी Exercise बढ़िया करके करेंगे, जिससे हमारी बॉडी में एक अच्छा सा स्वेट बनेगा और कहीं ना कहीं प्रेशर हमारे पेट पर भी आएगा और जो कि हमारी पथरी की समस्या में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों आपको Video कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और साथ साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देंगे ताकि इसी तरीके के हेल्दी अपडेट्स हमारी वीडियोस के थ्रू आप तक इजीली पहुंचते रहे। अभी के लिए नमस्कार, जल्दी मिलेंगे अगले Video में।